हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। और आज मैं आप सभी के साथ फिर से एक नई रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आज मैं बनाने जा रही हूँ बैंगन का कलौंजी। एकदम नए तरीके से कलौंजी आप सभी के साथ बना के मैं शेयर करने वाली हूँ। I hope आपको पसंद आएगा। तो यहाँ पे बैंगन का कलौंजी बनाने के लिए मैंने लिया यहाँ पे फ्रेश हरे वाले मैंने बैंगन ले लिए हैं। इसके डंठल को मैंने अच्छी तरह से देखिए यहाँ से साफ़ कर लिया है। जैसे ये वाला है देखिए, इस तरह से जो डंठल रह जाता है उसको हटा लेना है हमें। और उसके बाद देखिए इसको अच्छी तरह से पानी से मैंने वॉश कर दिया है। अब यहाँ पे देखिए इस तरह से बैंगन लेना है। ये वाला जो बैंगन देखिए काफ़ी बड़ा है, तो हम इतना बड़ा बैंगन का कलौंजी नहीं बनाएंगे। इसमें से हम दो हिस्सा कर लेंगे, यानी दो भागों में इसको बांट लेंगे। और ये देखिए इस तरह से बीच में हमें आराम से कट लगाना है। ध्यान रखना है कि बैंगन दोनों तरफ से बिल्कुल कटना नहीं चाहिए, इस तरह से होना चाहिए ताकि इसमें जब हम फीलिंग भरेंगे तो अच्छी तरह से बीच में सेट हो जाएगा। तो दूसरा वाला हिस्सा भी हम देखिए आराम से कट करेंगे। इस तरह से हमें कट लगा लेना है। तो दूसरा वाला भी बीच में से हमने कट लगा लिया है। अब इसके बाद हम दूसरा बैंगन ले लेंगे और इसको भी हम बीच में से इस तरह से कट करके दो भाग में बांट लेंगे और यहाँ पर भी बीच बीच में कट लगा लेंगे। इसी तरह से यहाँ पर जितने भी बैंगन हमारे सब में हमें आधा आधा बैंगन को करके और इस तरह से बीच में से कट लगा लेना है। तो सारे बैंगन मैंने बीच में से अच्छी तरह से कट कर लिए हैं। और इसके बाद यहाँ पे मैंने प्याज ले लिए हैं। तो मीडियम साइज़ के मैंने तीन प्याज यहाँ पे लिए हैं। हरे वाले मिर्च मैंने देखिए चार ले लिए हैं। अदरक ले लिए हैं मैंने। और इसके बाद बारह तेरह यहाँ पे लहसुन की कलियाँ और एक मैंने यहाँ पे नींबू ले लिया है। साथ में यहाँ पे देखिए घर का बना हुआ अचार मैंने ले लिया है, आम का अचार है। तो इसमें का जो तेल है और अचार हम इसमें इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम प्याज को अच्छी तरह से कद्दूकस कर लेते हैं। तो तीन प्याज मैंने लिया है, तो तीनों को मैं इस तरह से देखिए आराम आराम से कद्दूकस कर लूँगी। तो सारा प्याज यहाँ पे मैंने कद्दूकस करके ले लिया है। इसके बाद अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे हमें छोटा सा खलबत्ता लेना है और इसमें देखिए लहसुन, अदरक और जो मिर्च है इनको हमें अच्छी तरह से कूटना है, यानी कि इसका हमें पेस्ट तैयार करना है। तो यहाँ पे मिर्च को हम देखिए थोड़ा छोटा छोटा कट कर देंगे ताकि इसका जो पेस्ट है जल्दी तैयार हो जाएगा। अब यहाँ पे मैंने देखिए घर का बना हुआ जो आम का अचार है इसको ले लेंगे और इस तरह से इसके जो छिलके हैं आम के गुद्दे वाला जो पार्ट है उसको हम चाकू से इस तरह से कट कर लेंगे और एक प्लेट में रख लेंगे। कम से कम पाँच छः हमें आम के ये जो छिलके हैं, गुद्दे हैं, इनको हमें निकाल लेना है और इसको हम कलौंजी में डालेंगे। इससे जो है कलौंजी का जो टेस्ट है बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है, क्योंकि कलौंजी में तीखापन और खट्टापन होता है, तभी जाके कलौंजी का असली मज़ा आता है। अब यहाँ पे देखिए पेस्ट मैंने तैयार कर लिए हैं। इसके बाद ये पूरा जो आम का ये छिलका है इसमें हम डाल देंगे खलबत्ते में और इसको भी हम अच्छी तरह से कूट के इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे।
और दूसरी तरफ यहाँ पे मैंने गैस के ऊपर कढ़ाई रख दी है और कढ़ाई हमारी हीट हो गई है। और यहाँ पे मैंने आधा कटोरी मैंने बेसन ले लिए हैं। पूरा बेसन हम कढ़ाई में डाल देंगे और गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखते हुए हम बेसन को अच्छी तरह से अच्छी खुशबू आने तक हम इसको रोस्ट कर लेंगे, यानी कि भून लेंगे। तो जैसे ही थोड़ा सा बेसन लाल हो जाए हमें गैस ऑफ कर देना है। तो बेसन को हमने अच्छी तरह से रोस्ट कर लिया है। एंड सेम कढ़ाई में देखिए यहाँ पे मैं सरसों का तेल डाल रही हूँ। तो कम से कम यहाँ पे हमें दो चम्मच तेल डाल देना है सरसों का। और तेल जैसे ही गर्म हो जाए इसमें हमें एक चम्मच भर के जीरा डाल देना है तेल में। और इसके बाद यहाँ पे चुटकी भर से थोड़ा सा ज़्यादा हम इसमें डाल देंगे हींग। हींग जो है पाचन शक्ति के लिए भी अच्छा है और कलौंजी में बहुत ही अच्छा लगता है। अब ये देखिए कद्दूकस किया हुआ जो प्याज है इसको भी हम इसमें डाल देंगे और इसको हम दो मिनट तक अच्छी तरह से मीडियम फ्लेम पे प्याज को भून लेंगे। अब इसके बाद यहाँ पे हमें ये देखिए कूटा हुआ सारा पेस्ट इसमें डाल देना है और इसको भी हम अच्छी तरह से मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे ताकि कच्चापन बिल्कुल भी ना आए। तो इस तरह से चला चला के हमें अच्छी तरह से भून लेना है सारी चीज़ों को। और इसके बाद हम यहाँ पे थोड़ा सा इसमें तेल डाल देंगे। तो एक चम्मच यहाँ पे मैंने तेल डाल दिए हैं ताकि सारी चीज़ें कढ़ाई में बिल्कुल भी चिपकेगी नहीं। तो सारी चीज़ों को मैंने यहाँ पे देखिए गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छी तरह से मैंने कढ़ाई में भून लिया है। अब इसके बाद यहाँ पे हम मसाला डालेंगे। तो जैसे कि यहाँ पे देखिए आधा चम्मच मैंने हल्दी पाउडर डाल दिया है, एक चम्मच भर के मैंने लाल मिर्च का पाउडर इसमें डाल दिया है। तीखापन थोड़ा ज़्यादा रखेंगे। और यहाँ पे दो चम्मच मैं डाल रही हूँ मिक्स मसाला। तो मार्केट का बना हुआ मिक्स मसाला है, तो दो चम्मच मैंने इसमें डाल दिए हैं। और यहाँ पे आधा चम्मच डाल देना है गरम मसाला। और गैस का फ्लेम लो रखते हुए हमें मसाले को कम से कम एक मिनट तक अच्छी तरह से इस तरह से मिक्स कर लेना है, यानी कि चला चला के मसाले को पका लेना है। तो मसाले अच्छी तरह से पक चुके हैं। अभी हम इस तरह से मसाले को छुड़ा लेते हैं। तो कढ़ाई में थोड़ा चिपक गया है, तो इस तरह से खुरेच के हमें मसालों को इकट्ठा कर लेना है। और इसके बाद रोस्ट किया हुआ पूरा बेसन हम इसमें डाल देंगे। और गैस का फ्लेम एकदम लो रखते हुए हमें आराम आराम से चला के पूरा मिक्स कर लेना है बेसन को मसाले के साथ। अब यहाँ पे हम स्वाद के अनुसार इसमें नमक ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे सफ़ेद वाला नमक डाल दिया है। इसके बाद हम काला नमक इसमें डाल देंगे। तो आधा चम्मच यहाँ पे काला नमक डाल देंगे, इससे इसका स्वाद बहुत ही ज़्यादा अच्छा आ जाएगा। अभी हम एक चम्मच यहाँ पे तेल डाल देंगे। तो घर का बना हुआ जो अचार है उसका तेल हम यहाँ पे डाल रहे हैं। इससे कलौंजी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। अगर आपके पास भी हो तो आप भी ज़रूर डालें और ज़रूर इसे बनाएं, बहुत ही अच्छा लगता है कलौंजी इस तरह से। तो मिला लेंगे हम सारी चीज़ों को और गैस को ऑफ कर देंगे। अब यहाँ पे देखिए आधा कटा हुआ इसमें नींबू डाल देंगे। खट्टेपन के लिए मैंने अचार डाले हैं, लेकिन फिर भी नींबू यहाँ पे आधा डाल देंगे, इससे थोड़ा खटास और अच्छा आ जाएगा इसका। फिर हम सारी चीज़ों को इस तरह से चला के मिला लेंगे।
और यहाँ पे देखिए फिलिंग हमारी बनके तैयार है और ठंडी भी हो चुकी है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, चटपटी और तीखी बनी हुई है फीलिंग। अब इसको हमें बैंगन में भरना है। तो एक एक बैंगन ले लेंगे इस तरह से और थोड़ा थोड़ा फैला के और इसमें हम फीलिंग को आराम आराम से भरेंगे। तो ज़्यादा ज़्यादा फीलिंग भरना है, कंजूसी बिल्कुल भी नहीं करना है। तो जितना ही फीलिंग इसमें भरेंगे इतना ही ज़्यादा बैंगन का जो कलौंजी है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो एक बैंगन में मैंने फीलिंग अच्छी तरह से भर दिए हैं और इसी तरह से हमें बाकी जो कट करके रखा हुआ है बैंगन बारी बारी से इनमें भी हमें अच्छी तरह से फीलिंग्स को भर देना है। सो दोस्तों, अभी यहाँ पे मैंने गैस के ऊपर पैन रख दिया है और लो फ्लेम पे पैन हमारा अच्छी तरह से गर्म हो गया है। अब इसमें हम तीन से चार चम्मच तक सरसों का तेल डाल देंगे और इसके बाद हम इसमें भरा हुआ एक एक बैंगन आराम से तेल में रखते जाएंगे। और गैस का फ्लेम हम लो टू मीडियम रखते हुए हम कलौंजी को अच्छी तरह से पकाएंगे। तो यहाँ पे टोटल छः पीस मैंने बैंगन भर के पैन में डाल दिए हैं और इसको हम मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरह से एक तरफ पहले सेक लेंगे। और इसके बाद देखिए दो से तीन मिनट के बाद हमें इसको पलटना है, यानी कि दूसरे साइड हमें इसे इस तरह से पलट के कर लेना है। तो आप चम्मच या चाकू की मदद से आराम से इस तरह से आप पलट लें। तो हर साइड से हमें बैंगन को अच्छी तरह से चला के और इसको हमें यहाँ पे जो है सेकना है। और बैंगन का जो कलौंजी है बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाता है, बिल्कुल भी इसमें टाइम नहीं लगता है। कम से कम दस मिनट में कलौंजी हमारी रेडी हो जाएगी। गैस का फ्लेम हम मीडियम टू लो रखते हुए इसको अच्छी तरह से सभी तरफ से हम पका लेंगे। तो ये देखिए हमारी कलौंजी जो है बहुत ही अच्छी तरह से दस मिनट में कलौंजी हमारी बनके तैयार है। सभी तरफ से मैंने पलट के और इसको अच्छी तरह से मैंने सेक लिया है। और इसी तरह से बाकी जो भरे हुए बैंगन हैं उनको भी हम तेल में अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे, यानी कि सेक लेंगे। आप इस कलौंजी को पराठे के साथ, रोटी के साथ, दाल चावल के साथ खाइए, बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगता है। मैं आपको नज़दीक से दिखाती हूँ कि देखिए कितना ज़्यादा अच्छा बन के ये आया है। तो यदि आप सभी को मेरा बनाने का तरीका पसंद हो, वीडियो अच्छी लगे मेरी, तो आप इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड चैनल ज़रूर से सब्सक्राइब करिए। Thank you मेरा वीडियो देखने के लिए। Bye bye.